कि दोस्तों स्वागत है आपका एंप्लीफायर वर्ल्ड चैनल में देखिए पिछले वीडियो में इस बोड का मैंने रिविव किया था इस टाइप की स्पिट एंप्लीफायर का तो इस बोड का सरकीट डियाग्राम कहां से लिया गया है और आज इसकी हम टेस्टिंग करने वाले हैं तो देखिए सबसे पहले बात करते हम इनपूट सेक्शन की तो यह इनपूट कार्ड है तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इनपूट सेक्शन जो है इसमें तीन ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं और जो सरकीट डियाग्राम एक दो और यह तीन जिसमें जो दो ट्रांजिस्टर इसमें इनपूट का है और एक ट्रांजिस्टर ट्रिपल फाइवन रेगुलेटेड पाउर सप्लाई एमीटर पर फीट कर रहा है मतलब ओर आल बात करें तो इनपूट सेक्शन में जितना माटरियल कुछ लगा हुआ है तो सारा कुछ इस इनपूट पीसीवी पर मैंने लगा दिया है अब इसके बाद हम बात करते हैं बायस सेक्शन के पीसीवी की तो देखी यह बायस सेक्शन का पीसीवी है यहां पर आप देख सकते हैं कि इसमें तीन ट्रांजिस्टर इसमें भी लगे हुए है और जो और दो 5551 है और यह केपिसिटर जो 10 हम 0.5 वाट की रेजिस्टेंस के बाद है देखिए यहां पर एक केपिसिटर है तो यह दोनों बड़े साइज में 100 यूफ के यहां पर लगे हुए हैं और जो 10 यूफ 50 ओल का केपिसिटर है इन दोनों के सेंटर में लगा हुआ है तो इस तरीके से इसमें भी minimum material के साथ जो bias section में जितना भी material है वो इसमें लगा दिया गया है अब next इसके बाद हम आ जाते हैं output stage पर तो यह रहा output stage और output stage में आप देख सकते हैं कि maximum जो output stage के component है जैसे के driver transistor यह दोनों driver transistor यहां पर यह लगे हुए हैं और main output transistor तो आप जानते ही यह द दोनों emitter resistance यहां पर इस तरीके से यह लग गई है और jobal network जो है 10 ohm और 104 का capacitor वो यहां पर लगा हुआ है इसके लावा इसमें और कोई खास component नहीं है और एक यह बच जाता 220 ohm 1 watt का resistance वो यहां पर लगा दिया गया है तो इस तरीके से यह output section complete हो जाता है दोस्तों अभी board को हम टेश्ट करने जा रहे हैं audio mixer के साथ connect करते है power supply से भी से जोड़ती है voltage देख लेते हैं actually दोस्तों इतना छोटा heat sink तो recommend नहीं किया जाता इसमें बड़ा heat sink लगता है लेकिन फिलाल हमें तो केवल टेश्ट करना है तो दिखे अभी इसमें rail to rail 72 volt है याने कि अगर बात करें तो single supply की तो 35 volt के करीब इसमें है with respect ground तो ground के साथ देख लेते हैं तो 36 volt आ रहा है plus and minus के साथ भी 36 volt होगा minus 36 volt चलिए इसको audio signal देते हैं audio signal यह Bluetooth के जरिये देंगे Bluetooth का wire हम input module में लगा देंगे यह हमने इस तरीके से लगा दिया अब चलिए कुछ music play करते हैं चलिए दोस्तों कुछ बपीदा का गाना आज चलाते हैं copyright का issue है कोई बात नहीं आने देते हैं copyright यह गाना especially Bengal के लोगों के लिए क्योंकि बपीदा तो Bengal ते belong करते हैं तो चलिए शुरू करें करते हैं तो फोड़ा आट इंज के साथ देख लेते हैं और यह जोड़ा आट इंज के साथ देख लेते हैं अधर आट आट इंज्ड़ आट तो दोस्तों भी आठ इंच लगा कर इसको भी देख लेते हैं इसमें बेस छोड़ा कम रखना पड़ेगा कि अलड़ी बहुत ज्यादा जंप करेगा कि अलड़े लिएर ली क्यांने करेड इसको भी दोस्तों भी दोस्तों भी दोस्तों करेड बेसिसरों teri क्यांने लिएर लिएर। तो दोस्तों सेंप्लि फैर के सांड क्वालिटी के अगर मैं बात करूं तो यह काफी अच्छी सांड क्वालिटी प्रोड्यूस करता है home use के लिए काफी बैतरीन है clean sound है और इसके साथ साथ इसमें किसी प्रकार का कोई humming नहीं है अगर बिल्कुल volume zero रखते हैं तो speaker पर भी बिल्कुल कान लगा देते हैं तो ऐसा कोई humming का noise बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता very silent है यह तो आप भी चाहे तो इसे बना सकते हैं क्योंकि मैं इसका PDF फाइल आपको आपके साथ शेयर कर रहा हूँ तो दोस्तों फिर मिलते हैं हम next वीडियो में किसी और नए circuits के साथ तो thank you for watching and have a nice day